हेलो एवरीवन, इस वीडियो में बात कर लेते हैं gujarat pipavav port की क्विकली एनालिसिस देख लेते हैं। चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो यहाँ पे आप देख रहे होंगे कि gppl सही चल रहा है, बुलिश मोमेंटम फिर से स्टॉक में बरकरार रहेगा। निफ्टी ने थोड़ा जब करेक्शन दिखाया था यहाँ पे, उसके बाद स्टॉक ने जो बढ़त दिखाई है वो बहुत अल्टीमेट रही है, क्योंकि आप देखें नए बायर्स ऐड हो गए और उसके बाद स्टॉक में पोटेंशियल ज़्यादा अच्छा देखने को मिला। ऑलमोस्ट अभी तक सेवनटीन परसेंट रिटर्न्स तो आ ही गए स्टॉक में सात दिन में, तो सही चल रहा है स्टॉक। अब कुछ लेवल्स बताऊंगा वो नोट डाउन करिए। स्टॉक में आप देख रहे होंगे स्टॉक चैनल में मल्टीपल चैनल्स बनते हुए नजर आए। पहला चैनल ये वाला चल रहा था इन दो ट्रेंड लाइन के बीच, सॉरी सॉरी पहला चैनल ये था, एक ट्रेंड लाइन ये थी, दूसरी ये थी, ये दो ट्रेंड लाइन, फिर ऊपर वाले ट्रेंड लाइन में शिफ्ट हुई तो ये ट्रेंड लाइन भी ऐड हो गई। अब आप देख रहे होंगे कि स्टॉक में फिर से फर्दर नई ट्रेंड लाइन बनती हुई नजर आएंगी। एक तो ये वाली हो गई, यहाँ से सपोर्ट ले रही है यहाँ पर, और दूसरी इसी का कंटिन्यूएशन आप मान लीजिए इधर को, तो ये अब, अब आपको थोड़ा क्लियर हो रहा होगा कि अब कौन सा चैनल बन रहा है। अब चैनल बन रहा है स्टॉक में, यहाँ से नीचे आता है एक्यूमुलेशन, ऊपर रिटर्न्स, एक्यूमुलेशन, रिटर्न्स, एक्यूमुलेशन, कुछ ऐसे चलने वाला है स्टॉक। तो अब आपको क्लियर हो गया होगा स्टॉक कैसे जा रहा है। यहाँ पे आप देखें, जो समझने वाली बात है कि स्टॉक में सेलिंग कहाँ देखने को मिली आज 161 पे, यहाँ से स्टॉक में ऊपर जा नहीं पाया। और अपन को बायर्स कहाँ देखने को मिले स्टॉक में 152 पे, साइकोलॉजिकल लेवल सस्टेन होने के बाद। तो जो भी मेरे रेगुलर व्यूअर हैं उनसे मैं यही कहूँगा, मैंने हर वीडियो में कहा था, आपके कमेंट्स में भी कहा था कि साइकोलॉजिकल लेवल सस्टेन कर लेने दीजिए, स्टॉक सही चलेगा, और 160 सस्टेन कर लेने दीजिए और भी अच्छा चलेगा। वो अपना काम करते हुए नजर आ रहा है। 150 सस्टेन करके आप भाग रहा है स्टॉक। यहाँ करेक्शन भी हो चुका है, आप देखेंगे पहले ये निफ्टी का फॉल आया तो इसमें भी करेक्शन हो गया, साथ ही साथ ये पुल बैक बना तो फ्रेश एंट्रीज आ गई। अब स्टॉक में पोटेंशियल ज़्यादा अच्छा है तो ये अपने 161 तो आज छू लिया। अब बाय टुमारो स्टॉक में जो टारगेट रहेगा तो पहला आप देखें 161 एक छोटा हर्डल फेस करेगा यहाँ पे, पैनिक मत करिएगा, बेच मत दीजिएगा, ये सस्टेन करेगा नो डाउट, क्योंकि अभी स्टॉक ऊपर जाने की तैयारी में है। तो नेक्स्ट जो ऊपर टारगेट रहेगा अपना यहाँ से रहेगा 165। 165 सस्टेन करने के बाद स्टॉक में अपना जो नेक्स्ट टारगेट रहेगा 170 एंड then 175। मैं बड़े टारगेट नहीं ले रहा हूँ, मैं पाँच पाँच पॉइंट के टारगेट ले रहा हूँ, क्योंकि ईजी रहते हैं, अचीवेबल रहते हैं और कहीं ना कहीं कॉन्फिडेंस बिल्डअप होता है छोटे छोटे टारगेट अचीव होने से, और आपका ट्रेलिंग स्टॉप लॉस भी शिफ्ट होता जाता है ऊपर की तरफ, क्योंकि उसमें ये रहता है कि आपको डर नहीं रहता है कि ऑलरेडी आपके कुछ परसेंट रिटर्न्स तो आ गए, यहाँ से यहाँ तक जाएगा तो ऑब्वियसली अब आपने अगर किसी ने यहाँ बाय कर लिया तो यहाँ से आप सात परसेंट रिटर्न्स बुक कर लोगे और यहाँ से ट्रेलिंग स्टॉप लॉस लगा दोगे, तो बाय एनी मीन्स यहाँ फॉल करता है तो बिक जाएगा, नहीं होता है तो फिर कल के दिन फिर ऊपर ट्रेलिंग स्टॉप लॉस और शिफ्ट कर देंगे। तो फिलहाल जो फाइनल टारगेट है 175 ही लेके चल रहे हैं, साइकोलॉजिकल लेवल रहेगा और ऊपर की दिशा में जब ये सस्टेन हो जाएगा तो फिर 200 तक के टारगेट होंगे। अब बात करें कि सपोर्ट कहाँ है। सपोर्ट हमेशा पता होना चाहिए, क्योंकि विदाउट सपोर्ट आपको किसी भी स्टॉक में एंट्री नहीं लेनी चाहिए, वो ज़्यादा रिस्की होता है। तो पहला सपोर्ट नीचे की दिशा में आपका बनेगा 155 और दूसरा इसी दिशा में 150। तो ये दो हो गए अपने सपोर्ट। अगर स्टॉक बाय एनी मीन्स नीचे आता है तो ये अपने सपोर्ट हो गए और ये हो गई अपनी रेजिस्टेंस। तो ऐसे चलने वाला है आपका GPPL आने वाले दिनों में, मे बी बाय टुमारो और कुछ दिन बाद। तो वीडियो यहीं तक रखते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। This is me Shubham Yadav signing off.